Shri Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कोर्ट कचहरी और मुकदमे में विजय प्राप्ति के क्या क्या टोटके आप लोग कर सकते हैं, जिनको करने से आप लोगों को मुकदमे में अवश्य ही विजय की प्राप्ति होगी। तो आइए जानते हैं मुकदमे में विजय प्राप्ति के कुछ टोटके और उपाय। हर मनुष्य की कुछ ना कुछ इच्छा और मनोकामना होती है, लेकिन वह उसको पूरा करने के लिए बहुत सारे प्रयास करता है, मगर उसको किसी भी अपने कार्य को जो भी वो करना चाहता है उसमें विजय प्राप्ति के लिए उसको काफ़ी ज़्यादा संघर्ष करना पड़ता है। तो यदि आपका किसी के साथ मुकदमा चल रहा हो और आप उसमें विजय प्राप्त करना चाहते हो तो थोड़े से चावल लेकर कोर्ट कचहरी में जाएं और उन चावलों को कचहरी में कहीं ऐसे स्थान पर फेंक दें जहां पे कोई भी ना देख सके। जिस कमरे में आपका मुकदमा चल रहा हो उसके बाहर फेंके तो ज़्यादा अच्छा है, परंतु याद रहे आपको चावल ले जाते समय या कोर्ट में फेंकते समय कोई भी नहीं देखे, वरना आप लोगों को लाभ बिल्कुल भी नहीं प्राप्त होगा। यह उपाय आपको बिना किसी को पता लगे करना होगा और आप लोगों को जब आप लोग यह उपाय करें तो किसी को भी ना बताएं। कारोबार में अगर आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है या फिर कार्य क्षेत्र में झगड़ा हो रहा हो तो यदि उपरोक्त स्थिति का सामना हो तो आप अपने वजन के बराबर कच्चे कोयले का लेकर जल में प्रवाह कर दें, आप लोगों को अवश्य ही लाभ होगा। इस कच्चे कोयले को जो आप प्रवाह करेंगे जल में अपने वजन के बराबर, इसको तुलादान भी कहा जाता है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Shri Home Remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।